हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। मैं हूं प्रिया, Priya With Khana में आपका स्वागत है। हर रोज़ की तरह मैं लाई हूं आपके लिए कुछ खास। तो आज हमारी सासू माँ बनाएंगी व्रत वाली sabudana की खिचड़ी। तो चलो देखते हैं कैसे बनाते हैं sabudana की खिचड़ी। वीडियो को देखने से पहले लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। तो चलो देखते हैं आज हमारी सासू माँ बनाएंगी sabudana की खिचड़ी। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है बड़ा वाला sabudana, एक कटोरी। इसको मैंने आधे घंटे पहले ही पानी में भिगो दिया था। ये sabudana का बड़ा वाला sabudana है, ये छोटा वाला sabudana जो होता है वो खीर वगैरह में काम आता है। ये बड़ा sabudana है, तो मैंने इसको आधे घंटे पहले ही भिगो दिया था। यह भीग चुका है। यहाँ मैंने आलू लिया है, मूंगफली के दाने लिए हैं, दो बारीक टमाटर काटा है, जीरा लिया है, हरी मिर्च ली है और मैंने यहाँ हरा धनिया लिया है। हरा धनिया को भी महीन मैंने बारीक काट लिया है। तो अब हम गैस पे रखते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने दो चम्मच घी डाला है। घी को गरम करते हैं। इसमें सबसे पहले अब हम डालेंगे मूंगफली के दाने। मूंगफली को दानों को भून लेंगे, जैसे पोहे वगैरह में डालते हैं, भूनते हैं पहले, वैसे ही मूंगफली के दानों को भून लेंगे। ये देखिए लो फ्लेम में भूनना है, हाई फ्लेम में नहीं करेंगे। अगर हाई फ्लेम में करेंगे तो दाने ये जल जाते हैं। तो लो फ्लेम में इनको धीमी धीमी आंच में भूनते हैं। ये देखिए थोड़े से दाने चटकने लगे हैं, तो इससे ये पता चल जाता है कि हाँ दाने भुनने लगे हैं। यहाँ दाने पूरी तरह भुन गए हैं। इनको हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं इनको चला वो करना है, भूनना है, नहीं तो ये जलने लग जाएंगे। तो इनको निकाल लेते हैं। इसमें अब हम भूनेंगे आलू। आलू को भी भूनना ही है, जैसे पोहा पोहे वगैरह में डालते हैं उसी तरह से। बारीक काट लिया था पहले ही एक आलू, तो इसको भी हम भूनेंगे धीमी आंच में। हाई फ्लेम पे नहीं करना है। हाई फ्लेम पे अगर कहीं करेंगे तो आलू अंदर कच्चा रहेगा, ऊपर से तो सिक जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रहता है। तो इसको लो फ्लेम पर गैस पे करके धीमी धीमी आंच में सेकेंगे। ये देखिए हमारा लगभग आलू आधा सिक गया है, अभी थोड़ा सा और सेकना है। देखिए आलू लगभग यहाँ गुलाबी सा भुन चुका है। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है जो कि काले से हो जाएं। इनको भी हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। अब हम कढ़ाई में फिर से डालेंगे घी दो चम्मच।
घी को थोड़ा सा गर्म करेंगे। गैस को लो फ्लेम पे ही रखना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करना है। हाई फ्लेम पे करेंगे तो जीरा वगैरह जल जाएगा, टेस्ट नहीं आता फिर जीरे का। तो हमने यहाँ घी डाल दिया है, घी को गर्म कर रहे हैं। जीरा जीरा का हम क्या करते हैं कि जीरा को व्रत में अगर डालना होता है तो जीरे को हम धुल लेते हैं, पहले ही धुल के सुखा के रख लेते हैं, तो व्रत में खाने के काम आ जाता है। तो यहाँ जीरा डाला है और दो हरी मिर्च बारीक काटी है, उसको डाला है। तो अगर आप व्रत में यूज करें जीरा वगैरह तो धुल के आप डाल सकते हैं, ऐसे ही ना डालें, पता नहीं कैसे क्या लोग छूते चाहते हैं, कहाँ से क्या पैक कर होता है। तो व्रत में आप धुला जीरा धुल लें एक, उसको निचोड़ने के लिए रख दें, फिर आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने टमाटर डाला है, उसमें थोड़ा सा नमक डाला है, व्रत वाला व्रत वाला नमक डाला है ताकि टमाटर यहाँ जल्दी पक जाए। जैसे नमक डाल दो तो टमाटर थोड़ा जल्दी कहते हैं कि पक जाता है, अगर नमक ना डालो तो थोड़ा टाइम लगता है टमाटर पकने में। तो यहाँ देखिए टमाटर हल्का सा पकने लगा है, अभी पूरी तरह नहीं पका है। तो यहाँ एक प्लेट ढक दी है क्योंकि टमाटर जल्दी से पक जाए। ये देखिए टमाटर अभी आधा पका है, पूरी तरह नहीं पका है। तो यहाँ फिर से एक प्लेट ढकी है। ये देखिए धीमी आंच में ही रखना है, हाई फ्लेम पे अगर करेंगे तो जल्दी जल्दी फिर लगने लगता है, फिर जल्दी चलाओ फिर ढको, बहुत दिक्कत रहती है। तो इसलिए इसको लो फ्लेम पे धीमी धीमी आंच में ही टमाटर को सेकेंगे, हल्का सा भूनते हैं। ये देखिए हमारा यहाँ टमाटर लगभग पक गया है अच्छे से। अब हम इसी में डालेंगे sabudana. पूरी तरह टमाटर पक चुका है। जो हमने sabudana को पहले ही आधा घंटा पहले भिगो दिया था, आप कभी भी बनाएं तो sabudana को आधे घंटे पहले भिगो के रखें और हमेशा याद रखें कि बड़ा वाला sabudana ही यूज करें खिचड़ी में। तो यहाँ पे sabudana हमने डाल दिया है। बड़ा वाला sabudana में ये होता है कि अच्छे से बहुत ही खिला खिला बनता है। अगर आप छोटा महीन में बन जाता है लेकिन उतना अच्छा नहीं बन पाता है जितना बड़े sabudana में खिचड़ी बहुत स्वादिष्ट बनती है, दिखने में भी अच्छी लगती है। कोई आपके यहाँ व्रत व्रत में कोई आ जाए तो उनको भी आप सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए sabudana मैंने इसमें डाला है। इसमें हम थोड़ी देर चलाते हैं इसको ताकि ये पूरे में टमाटर मिल जाए। टमाटर का कलर भी बहुत अच्छा आया है। ये देखिए इसमें हम थोड़े से मूंगफली के दाने डालेंगे जो अभी सेक के रखे थे वही।
आलू डालेंगे और मूंगफली के दाने, और इसको हम थोड़ी देर ढक देंगे ताकि हल्का सा भुनने लग जाए। और इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, इसको लो फ्लेम पर धीमी आंच में ही सेकना है। ये देखिए, हल्की आंच में ही बनाएंगे तो ये जलेगा नहीं। धीमी आंच में पानी तो डालना नहीं है, बिना पानी के ही बनाना है। अच्छे से चारों तरफ से चलाएं ताकि लगे ना। यहाँ लगभग बनने लगा है, इसको फिर चलाते हैं। अगर आपको लगे कि पानी डालना है, अगर नहीं आपको समझ में आए तो आप थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ बिना पानी के बनाया है sabudana, धीमी आंच में दो एक से दो तीन बार ढक के। तो अगर आपको लगे कि पानी डालना है तो आप पानी डाल सकते हैं, उसमें कोई वो नहीं है। यहाँ मैंने कढ़ाई इसलिए बदली है कि कढ़ाई वो जल रही थी नीचे, जैसे कोई काफ़ी पुराना बर्तन हो जाता है, कढ़ाई है या तवा है तो वो जलने लगता है, नीचे तली उसकी हल्की हो जाती है, तो आप कुछ भी बनाते हैं तो तली में लगने लगता है। तो इसलिए मैंने कढ़ाई बदल दी है यहाँ पे। यहाँ देखिए sabudana हमारा लगभग बन गया है, कितना खिला खिला सा बना है, बहुत ही स्वादिष्ट बना है, अच्छा लग रहा है देखने में। आप भी अपने घर में ज़रूर बनाएं। ऐसे धीमी आंच में ही रखेंगे। उस कढ़ाई में धीमी आंच में भी रखे थे तब भी वो नीचे लग रहा था कि जैसे लग रहा हो, इसलिए हमने यहाँ कढ़ाई बदल दी। तो यहाँ देखिए कितनी अच्छी sabudana की खिचड़ी बनके तैयार हुई है। आप अपने घर में ज़रूर, अगर हम कोई रेसिपी बनाते हैं तो आप ज़रूर बनाया करिए। ये देखिए हमारी खिचड़ी यहाँ बनके तैयार है। इसको हम कर लेते हैं एक प्लेट में और हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया भी हमने डाला है, ऊपर से भी थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। ये देखिए, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। आप अपने घर में एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाएं। व्रत में बहुत ही स्वादिष्ट हेल्दी रहती है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। तो कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।